क्लास इलेवेंथ को पार करना किसी चुनौती से कम नहीं है। चाहे आप टेंथ के टॉपर ही क्यों ना हो या फिर आपके टेंथ में एवरेज मार्क्स क्यों ना आए हों, हर बच्चे के लिए इलेवेंथ एक बहुत ही बड़ी चुनौती के समान है। क्योंकि क्लास इलेवेंथ का जो सिलेबस है वो इतना वास्ट है कि हमें समझ ही नहीं आता कि हम कैसे मैनेज करें। बच्चों, पढ़ाई के डिफरेंस जो लेवल है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। टेंथ में जो पढ़ाई है वो हम देख सकते हैं काफ़ी कम लेवल पे, बट क्लास इलेवन का जो सिलेबस है उसका लेवल भी काफ़ी एडवांस हो जाता है। अब हमें कितना पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, या फिर हमें जो है कौन कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए, मैं सब कुछ बताने वाली हूँ आपको आज के इस वीडियो में। तो यार क्लास टेंथ में 95% लाना कोई बड़ी बात नहीं है, पर क्लास इलेवेंथ में पास होना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। आप अपने स्कूल में खुद देखेंगे कि वो बच्चे जिनके क्लास टेंथ में 90% 95% आए थे, आप उनको अभी मिड टर्म्स में हाफ ईयरली एग्जाम में फेल होते हुए देखेंगे, क्योंकि क्लास इलेवेंथ की पढ़ाई इतनी आसान नहीं है। तो अब हमें कैसे पढ़ना चाहिए, कितना पढ़ना चाहिए, बच्चों मैं सब कुछ बताने वाली हूँ आपको आज के इस वीडियो में। तो जुलाई जुलाई महीना जस्ट आने वाला है, तो जुलाई से लेकर के DECEMBER तक बच्चों मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हमें पढ़ना है, क्योंकि जुलाई से DECEMBER यही एक बच्चों मौका है हमारे पास सिलेबस को अच्छे से पढ़ने का, अच्छे से रीड करने का। क्योंकि अगर आपने जनवरी फरवरी बेटा जी रिवीजन नहीं किया तो आपके बोर्ड एग्जाम में, फिर जो आपके स्कूल एग्जाम है उसमें अच्छे मार्क्स बिल्कुल भी नहीं आ पाएंगे। और बेटा जुलाई से DECEMBER तक आपको वही बातें फॉलो करनी है जो आपको मैं बताने वाली हूँ। तो यार देखो, सबसे पहली जो चीज है ना वो ये है कि आपको क्लास टेंथ और क्लास इलेवेंथ में डिफरेंस समझना होगा। क्लास टेंथ बच्चों अगर आपने पूरे साल नहीं भी पढ़ी थी, अगर आपने आखिरी तीन महीनों में भी रगड़ के पढ़ लिया तो आपने 80-85% आराम से गेन कर लिए होंगे। तो इसमें इतना खुशी होने की जरूरत नहीं है। आप में से बहुत सारे बच्चे मतलब सोच रहे होंगे अरे यार मैं तो लास्ट के थ्री मंथ से पढ़ के 90% ले आया था, बट क्लास इलेवेंथ ऐसी नहीं है। क्लास इलेवेंथ का अगर सिलेबस आपने आखिरी तीन महीनों में पढ़ भी लिया तो पहली चीज तो आप रट्टा मारोगे, आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला है। हो सकता है एग्जाम में पास हो जाओ, एग्जाम में आप पास हो जाओगे, पर जेई और नीट आप क्लियर नहीं कर पाओगे। अगर आप चाहते हो कि यार नहीं मैं अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्लियर कर पाऊं, तो बेटा जी आपको जो है इलेवेंथ को बहुत ही सीरियस होकर पढ़ना पड़ेगा। यानी बच्चों हम लोग लास्ट के थ्री मंथ्स में तो इलेवेंथ को नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि भाई क्लास इलेवेंथ का बेटा जो लेवल है वो काफी एडवांस है क्लास टेंथ के कंपेरिजन में। अब यार कौन कौन से रिसोर्सेज फॉलो करने चाहिए, तो यार देखो बच्चों सबसे पहले आपने एक नाम सुना होगा हर टीचर के मुंह से, वो है एनसीईआरटी। और एनसीईआरटी ऐसी नहीं कि यार केवल क्लास इलेवेंथ में रटना मारनी, नहीं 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 यार, इलेवेंथ ट्वेल्थ नाइन्थ टेंथ ये एनसीईआरटी एक ऐसी चीज है ना यार कि तुम्हें कंप्लीटली आनी चाहिए। उसका हर एक जो मैं कह सकती हूँ क्वेश्चन है, हर एक जो कॉन्सेप्ट है, हर एक एग्जाम्पल आपके दिमाग में बसा होना चाहिए। क्योंकि बहुत बार ऐसा होगा आप देखोगे अपने एग्जाम में जो पूरा पूरा बेटा जी जो 50 से 60 परसेंट पेपर है वो बेटा एनसीईआरटी से ही आपको मिलेगा। यानी बच्चों पूरा पूरा 50 से 60 परसेंट आपको पेपर एनसीईआरटी से ही मिलने वाला है। तो एनसीईआरटी तो पूरी आपको कंठस्थ कर लेनी है बच्चों। इसके अलावा देखिए बेटा जी मैंने आपको बोला हुआ है कि यार देखो अगर आप लोग क्लास 11 में स्कूल लेवल के एग्जाम कर रहे हो तो आपको एनसीईआरटी के साथ साथ बेटा जी कुछ और जो रेफरेंस बुक्स हैं वो भी फॉलो करनी चाहिए। जैसे बच्चों आप कुमार मित्तल को फॉलो कर सकते हैं। मैं इस बुक का नाम हमेशा लेती हूँ क्योंकि कुमार मित्तल एक काफी अच्छी बुक है। आप जो है मैं तो यही कहती हूँ कि यार इससे पढ़ना शुरू करो, कुमार मित्तल से पढ़ना शुरू करो, इसके बाद एनसीईआरटी को तुम पढ़ो, क्योंकि एनसीईआरटी में कम एक लाइन में जो है हो सकता है कि वो पूरा पूरा को टॉपिक एक्सप्लेन कर रखा हो, तो इसलिए पहले आपको कुमार मित्तल पढ़नी चाहिए, उसके बाद एनसीईआरटी पढ़नी चाहिए बेटा। इसके अलावा बेटा इसके अलावा एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बच्चों ये ये तो हर बच्चे को सॉल्व ही करनी चाहिए। जो बच्चे जो बच्चे कॉपी बेटा जी जो बच्चे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए सोच रहे हैं, जो बच्चे कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए सोच रहे हैं उनको तो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर जरूर के जरूर सॉल्व करनी चाहिए। बहुत ही अच्छे लेवल के बेटा क्वेश्चन मिलते हैं। साथ ही साथ बच्चों ये देखो एनसीईआरटी को कैसे पढ़ते हैं, उसको कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे रीड करना चाहिए, उसके लिए बच्चों मैं बहुत जल्द आपको जो है एक वीडियो बना के लाऊंगी जिसमें आपको प्रॉपर बताऊं कि यार कैसे एनसीईआरटी को पढ़ना चाहिए। आगे बच्चों बढ़ेंगे अब यार हमें स्ट्रेटजी कैसी रखनी चाहिए, ठीक है। यार देखो स्ट्रेटजी बहुत ही आसान सी है, बहुत ही आसान स्ट्रेटजी है। सबसे पहले चीज तो यार ये आप ना अभी तक देखो कि जितना सिलेबस कवर हो चुका है उसमें आपको क्या-क्या नहीं आता है, ठीक है, उसको अलग कर लो। उसके बाद बच्चों बिल्कुल आप ये मान लो कि मैं मैं जो है ना आज से डे वन स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। बच्चे क्या करो यार, बिल्कुल जो है शुरू से मैं कह रही हूँ शुरू करना शुरू कर दो, क्योंकि अगर आपने कुछ भी छोड़ दिया तो बेटा जी ये तो फिर आपके लिए जो है प्रॉब्लम खड़ी कर देगा। अच्छा बच्चों एक चीज और भी है, अगर आपने अगर आपने ये सोचा कि तो ठीक है मैं केवल थोड़ा थोड़ा सा मतलब किसी चैप्टर का आपने दो दो लेक्चर ले लिए बाकी छोड़ दिया, बेटा जी बहुत मुश्किल हो जाएगी। जो आपका बैकलॉग लगा हुआ है बेटा जी उन वीडियोस को बेटा जी जो है स्पीड बढ़ा करके बेटा आप देख सकते हो। साथ ही साथ बच्चों देखो नोट्स बनाना तो बिल्कुल भी मत भूलना। अगर तुमने नोट्स खुद के नहीं बनाए तो बेटा जी कुछ भी आपका जो है नहीं हो पाएगा। बिल्कुल आप ये मान लो कि आप बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हो, आप बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करने वाले हो। अब यार ये देखो नोट्स अगर आप नहीं बनाओगे, अगर आप देखो सिलेबस को कवर ही नहीं करोगे तो शॉर्ट नोट्स भी नहीं बना पाओगे। या देखो शॉर्ट नोट्स क्या होते हैं, पूरे चैप्टर को दो से तीन पेजेस में समराइज करना, यही शॉर्ट नोट्स हैं, जिसमें आपके जो है ना हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत ही मैं कह सकती हूँ बिल्कुल जो मेन मेन चीजें हैं, जो मेन मेन पार्ट्स हैं वही लिखे हुए हैं, जो कॉन्सेप्ट है वही लिखा हुआ है।
वो होते हैं शॉर्ट नोट्स। शॉर्ट नोट्स आप तब बना पाओगे जब आपने तीन से चार बार बेटा जी स्टडी ऑलरेडी कर रखी होगी, तभी आप शॉर्ट नोट्स बना पाएंगे। अब यार देखो मिस्टेक्स हम लोग क्या करते हैं, देखो मिस्टेक्स हम लोग ये करते हैं कि क्लास इलेवेंथ की जो पढ़ाई है उसको बहुत ही हल्के में ले लेते हैं। हमें लगता है ठीक है क्लास इलेवेंथ के मार्क्स तो कहीं जुड़ेंगे नहीं, तो ठीक है यार देखा जाएगा, क्लास ट्वेल्थ को अच्छे से पढ़ लेंगे। पर यही सबसे बड़ी गलती है। अगर तुमने क्लास इलेवेंथ को सही से नहीं पढ़ा बेटा, जेई और नीट क्रैक नहीं हो पाएगा, पहले ही बोल रही हूँ। या फिर अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए सोच रहे हो बेटा वो क्रैक नहीं हो पाएगा। इवन क्लास ट्वेल्थ में आपको बहुत प्रॉब्लम्स आएंगी, क्योंकि क्लास इलेवेंथ के बहुत सारे कॉन्सेप्ट बच्चे क्लास ट्वेल्थ में आते हैं, तो इसलिए आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है। बच्चे दूसरी चीज ये है, अगर आपने जो है मान लो कि मैं जैसे मान लो कि मैं Physics की बात करती हूँ, अगर मान लो तुमने ऐसा किया कि लेट सपोज तुमने वॉल्यूम वन, क्योंकि बहुत टफ है जिसमें न्यूमेरिकल पोर्शन है, तुमने उसको छोड़ दिया, वॉल्यूम टू में क्या है काफी थ्योरी है, तुमने उसको कवर कर लिया, तुमने कहा तो ठीक है पास तो हम हो ही जाएंगे, तो बेटा जी फिर ये बहुत बड़ी गलती होने वाली है आपकी। यानी कि जो न्यूमेरिकल पोर्शन है जो आपको लग रहा है तो बहुत टफ है, उसको छोड़ना नहीं है, बल्कि बच्चे उसको पढ़ना है और बेटा जी मेहनत से पढ़ना है। अब यार देखो ऑब्वियस सी बात है कि अगर लेवल डिफिकल्ट है तो इसका मतलब ये है कि हमें क्या करना होगा, पढ़ाई को अपना जो घंटे हैं उसको बढ़ाना पड़ेगा। तो अब करो क्या, देखो सबसे पहले तो अपने बेसिक से स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है बेटा। देखो चाहे वो मैथ्स हो, जैसे अगर मैं Physics की बात करूं तो अगर आपको बेटा जी मैथ्स नहीं आती है, ठीक है, अगर आपको बेसिक मैथ्स नहीं आती है तो बहुत दिक्कत होने वाली। तो पहले क्या करो, अपनी बेसिक मैथ्स कंप्लीट करो। इसके बाद बच्चे देखो अगर आप हर दिन रिवीजन नहीं करोगे तो बेटा जी फिर क्या होगा, फिर जो है आपकी जो पढ़ाई है मान लो वेस्ट ही हो जानी है। क्योंकि यार ऑब्वियस सी बात है कि सिलेबस इतना ज़्यादा है, सिलेबस इतना टफ है कि अगर आप जो है एक दिन मान लो आपने पढ़ लिया और अगर आप, अगर आपने उसका रिवीजन नहीं किया तो बेटा आप वापस से दो हफ्ते बाद चार बेटा हफ्ते पूरा भूल जाओगे। तो इसलिए बेटा जी हफ्ते में एक बार तो एटलीस्ट आपको सब कुछ रिवाइज करना ही है, रिवीजन क्वेश्चंस के थ्रू होना चाहिए बच्चे। इसके बाद मैं बात करूंगा, देखो ये बहुत ही, अ, जो है बड़ा और सबसे जो है मेन, अ, जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप में से बहुत सारे बच्चे के लेक्चर लेने बैठ जाते हैं पर ये नहीं देखते हैं कि यार हमारे जो मैम हैं या जो सर हैं इन्होंने इसके पहले लेक्चर में क्या चीज़ पढ़ाई थी। बेटा जी लेक्चर के पहले खुद से पढ़ना, ये मैं कह सकती हूँ बच्चों ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और बच्चे मैं यही करती थी यार, देखो ऑब्वियस सी बात, अगर तुम क्लास को पढ़ने से पहले अगर तुम खुद पढ़ के बैठे होगे ना, जैसे मान लो अगर तुम ऑनलाइन क्लास कर रहे हो तो बीच में जो दस बीस मिनट का टाइम बच रहा है एक क्लास खत्म होने के बाद दूसरी क्लास शुरू होने में, तो उसमें रिवाइज करो कि टीचर ने क्या पढ़ाया था पिछली क्लास में। या फिर बच्चे अगर आप कोई भी क्लास लेने जा रहे हो तो उसके पहले लेक्चर में क्या पढ़ाया गया था, उस चैप्टर में क्या-क्या चीजें हो चुकी थी, उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। इससे क्या होगा कि जो भी उस क्लास में पढ़ाया जा रहा होगा वो आपको प्रॉपर समझ में आएगा, क्योंकि बच्चों सारी चीजें लिंक हैं, एक दूसरे बेटा कनेक्टेड हैं बच्चों। तो तीसरा मेन पॉइंट है बेटा वो है आपको अपने टारगेट्स खुद सेट करने पड़ेंगे। जुलाई से बेटा DECEMBER तक अगर आपको सिलेबस कंप्लीट करना है तो पहले लिस्ट बनाओ कि यार देखो यार मैं जो है मेरे को क्या क्या नहीं आता है, क्या क्या मेरा छूट चुका है, कौन कौन सी मेरी बैकलॉग हो चुकी है, इकट्ठा हो चुकी है, मुझे कितना पढ़ना है। बेटा अगर आप जो है खुद अगर देखो, अगर आपको पता ही नहीं है कि मैं मुझे कितना आता है, मुझे कितना नहीं आता है, तो फिर तो आप मतलब अंधकार में हो, है ना, आप अंधेरे में, आपको पता ही नहीं है। तो इसलिए बच्चों टारगेट सामने होना बहुत जरूरी है। बेटा अगर आपको मोटिवेशन चाहिए, अगर आपको चाहिए यार मैं कैसे पढ़ूं, मैं, मैं मेरा मन नहीं लगता, तो जो तुम्हारा एम है उस, उस एम को अपने टेबल के सामने चिपका लो। अगर तुम्हारा एम है कि यार नहीं मुझे आईआईटी में जाना है, यार वो कॉलेज का नाम तुम्हारी आंखों के सामने दिन रात होना चाहिए, तो बेटा जी तुम्हें किसी और के मोटिवेशन की जरूरत पड़ेगी नहीं। अगर तुम्हें डॉक्टर बनना है बेटा जी, देखो तुम्हें बिल्कुल सामने दिखना है यार कि नहीं यार मुझे डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना है, डॉक्टर बनना है, तो मतलब कि जो तुम्हारा टारगेट है वो तुम्हारे बिल्कुल आंखों के सामने होना चाहिए। टेबल पे लगा लो अगर नहीं मुझे इतना करना है, हर दिन का टारगेट डिसाइड करो। यार देखो तुम खुद के टारगेट डिसाइड करते हो ना तो अपने आप पढ़ने का मन करेगा, तुम्हें पता होगा कि यार मैं क्या पढ़ चुका हूँ, मुझे और कितना पढ़ने की आवश्यकता है। तो यार देखो ये तुम्हारा है complete roadmap कि तुम्हें ये चीजें करनी चाहिए, तुम्हारी स्ट्रेटजी रहने वाली है, ठीक है। तो बस इसको ही तुम्हें फॉलो करना है। बाकी बच्चों एट द एंड मेहनत आपको ही करनी है। और अगर आपने अभी से अभी बेटा जी तुमने अगर शुरू से जो है शुरू नहीं किया है, अगर तुम अभी तक ही बैठे हुए थे तो यार अभी तुम्हारे पास मौका है। आगाज बैच लाइव स्टार्ट हो चुका है, जिसमें हम क्लास 11 के साथ साथ जेई और नीट की प्रिपरेशन कराएंगे, क्लासेस बिल्कुल लाइव होंगी। तो बच्चे आपको करना क्या है, 01247158250 पे कॉल करना है। ये सारे टीचर्स आपको मिलकर पढ़ाने वाले हैं। और बच्चे आगाज बैच का जो प्राइस है वो है मात्र फोर ट्रिपल नाइन बच्चों, लेकिन याद रखना कि जो ऑफर है वो मात्र ट्वेंटी सेकेंड जून तक के लिए है। बाकी बच्चों 01247158250 पे कॉल करना ना भूलें।